दोस्तों 200 प्लस New Features के साथ भाई विंडोज का नया Update इंस्टॉल मार लिया क्या? मतलब हाँ एक दो दिन पहले यहाँ पे रिलीज हो चुका है, मैंने खुद यहाँ पे अपने सारे डिवाइसेस पे रोल आउट मार लिया। अब देखो ये Update में यार फीचर बहुत सारे आए हैं, आज थोड़ी बातचीत करने वाले इन डिटेल एक एक फीचर। साथ ही साथ देखो भाई इतने सारे फीचर है तो मैंने भाई मेन उठाए पंद्रह सोलह, उसके अलावा आपको और फीचर जानने हैं तो आप डायरेक्टली यार माइक्रोसॉफ्ट की वेबसाइट पे पहुंच जाओ, वहां पे यार कंप्लीट डिटेल मिल जाएगी, तो लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। बाकी देखो Update करना काफी सिंपल है, वो तो आप Update सेक्शन में जाओगे ना तो वहां पे Update का वो वाला सबसे पहले तो ऑन कर लेना, उसके बाद आपको मोस्टली Update दिख जाएगा। अगेन देखो एक बड़ी चीज, यहाँ पे 23h2 इसका नाम नहीं दिया गया, ये आपका moment 4 update नाम से चल रहा है। अब ये मेरे को नहीं पता ऐसा क्यों है, बट हाँ माइक्रोसॉफ्ट कुछ होगा प्लान इनका। बाकी moment 4 update के जितने फीचर है सबको एक बार ऑन गो यार देखते हैं क्या क्या कुछ है, बहुत सारी चीजें नहीं। Let's go with the flow. दोस्तों चलो अब यार फीचर्स की बात कर लेते हैं। देखो जी ए टू जेड जितने भी फीचर बता रहा हूं ना, हो सकता है कुछ फीचर आपके विंडोज में आ चुके हो और कुछ को आने में एक दो दिन लगे, पता नहीं ऐसा क्यों माइक्रोसॉफ्ट ने किया, मतलब कुछ फीचर दे चुके हैं, मेरे पास भी यार तीन चार नहीं आए हैं, तो ऐसा पता नहीं सिचुएशन क्यों है, but mostly in one week आपको Update मिल जाए या जो भी रहेगा सारे फीचर आ जाने चाहिए। अब जो फीचर्स है ये बहुत सारे, मतलब भाई मैं लिस्ट बनाने गया, यहाँ पे मेरे पास यार पूरी तामझाम अवेलेबल है, कम से कम पंद्रह फीचर तो मैं अभी आपको बताने वाला हूं, है बहुत सारे, जैसा बताया वेबसाइट पे आप चेक कर सकते हो। अब Changes की बात करते हैं स्टार्टिंग से, तो सबसे पहले आपका File Manager, देखो लास्ट टाइम यहाँ पे टैब्स का फीचर आ गया था, खुश हुए थे काफी लोग, इस बार और तगड़ा सीन कर दिया। सबसे पहले तो भाई इंटरफेस पे लुक ऑन करो, यहाँ पे आपको थोड़ा इंटरफेस चेंज दिखेगा, File Manager पहले से और थोड़ा प्रीमियम लगेगा, मतलब हाँ थोड़ा बॉक्स पैटर्न दे दिया। साथ ही साथ ध्यान से देखोगे तो भाई यहाँ पे एक नया गैलरी सेक्शन भी आया, ये बहुत अमेजिंग है, लुक में भी अच्छा लगता है, साथ में इसमें जो थंबनेल आते हैं ना ये लुक में जैसा दिख रहा है, ये काफी यार बेहतरीन सा लगता है। साथ ही साथ यहाँ पे भाई एक कलेक्शन का ऊपर में आपको ऑप्शन मिल रहा है ना, वहां से जाके आप यार चेंज कर सकते हो, मतलब ये एक गैलरी ऐसा फोल्डर आप बना सकते हो जिसमें आप जो मर्जी वो वाले डायरेक्टरीज को ऐड करके उसके, उसके फोटोज को यहाँ पे लिस्ट कर पाओ, तो काफी सिंपल चीज है और लुक में भी काफी इनहेंस कर देती है। एक चीज सबसे बड़ी और मेरे को ये बहुत पसंदीदा लगी भाई, File Manager में अब आपको यार कोई भी इमेज पे आप क्लिक करोगे तो वहां पे आपको डिटेल्स का ऑप्शन मिलेगा, डिटेल्स में जाके आप ओवरव्यू सारी चीजें देख सकते हो, कितने मिनट की वीडियो है, किस फॉर्मेट में और क्या क्या कुछ जितनी भी डिटेल्स रहती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज रहती है। अगर आप एडिटिंग वेडिटिंग करते होगे तो यार इसका इंपॉर्टेंस पता होगा, पर ये चीज आप लोकली बहुत अच्छे से अवेलेबल कर दी, मजा आ गया। आगे बढ़ते हैं सेकंड चीज पे, तो थोड़ी पर्सनलाइज मतलब विंडोज का लुक में भी एनहांसमेंट करी गई है। सबसे पहले तो यहाँ पे बैकग्राउंड्स में अगर आप जाओगे तो अब आपको यहाँ पे एक नया आया स्पॉटलाइट Wallpaper, हाँ ये एक नया ऑप्शन दिख रहा है। ये क्या है अगेन भाई, यहां से आप यार ऑटोमेटिकली आपके डे टू डे लाइफ में हर दिन एक नया Wallpaper माइक्रोसॉफ्ट वाले खुद ऐड करेंगे, ये चीज अच्छी है। अब यहाँ पे यार हो सकता है शायद और थीम्स देखने को दिख जाए इन नियर फ्यूचर, क्योंकि ट्रेलर में तो काफी कुछ नया था बट अभी दिखा नहीं है, अब पता नहीं आए आगे देखते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे डायनेमिक लाइट को भी ऐड कर दिया गया, ऐड इन द सेंस यार पर्सनलाइज में आप जाओगे तो डायनेमिक लाइट में आपको मिल जाएगा। अगेन ये बहुत तगड़ी चीज है, अगर आपका पीसी थोड़ा हाई एंड है लाइक आज के टाइम के, तो वहां पे आपके peripheral devices like keyboard mouse हो गया या कुछ भी ऐसे डिवाइसेस जिसमें आरजीबी का कंट्रोल है, तो आप डायरेक्टली यहीं से इस चीज को कर सकते हो। साथ ही में यहाँ पे अलग अलग रेनबो इफेक्ट में इफेक्ट डाल सकते हो, अलग अलग इफेक्ट आपने कीबोर्ड में देखे होंगे उस तरीके की चीजें, या फिर आप यहाँ पे सॉलिड कलर भी डाल सकते हो, ये सब कुछ दे दिया गया है। तो अब आप चाहो तो आरजीबी डायरेक्टली एक ही माइक्रोसॉफ्ट की सॉफ्टवेयर की मदद से सॉफ्टवेयर इन द सेंस के सेटिंग्स में जाके आराम से चेंज कर सकते हो, बेहतरीन। एक और चीज यहाँ पे पर्सनलाइज में देखने गई है यार, अगर आप टास्क बार में जाके राइट क्लिक करके टास्क बार में वो सेटिंग्स में पहुंचोगे तो वहां पे आपको टास्क बार बिहेवियर मिलेगा। उसमें सबसे नीचे आप जाओगे ना तो वहां पे एक नया ऑप्शन दे दिया कोलैप्स वाला। इसमें क्या होता है, नाम लिखा नहीं आता File Manager के आगे वो चीज का, तो वो सब चीजों को आप कोलैब कर सकते हो या फिर अपने से वो खुद हो जाए एडजस्ट, तो वो सब चीजों को थोड़ा और अलाउ कर दिया गया है। आगे बढ़ते हैं तो भाई थर्ड यहाँ पे मेरे हिसाब से बहुत बढ़िया चीज करी गई है, ऑडियो मिक्सर और ऑडियो की जितनी चीजें हैं सबको एक साथ मैनेज कर दिया गया है। यस, राइट साइड में आपको डेस्कटॉप में वो ऑडियो वाला उस पर क्लिक करना, वहां पे आपको एक विंडो सोनिक वो वाला भी मिल गया होगा नया ऑप्शन हेडफोन के लिए, वो थोड़ा एनहेंस कर देता है साउंड इफेक्ट आपके अलग चीजों के अंदर। साथ ही साथ देखो ऊपर तो सारे आपके उस चीजों के मिल गए, नीचे आप थोड़ा स्क्रॉल करोगे हर एक ऐप के आप ऑडियो कम कर सकते हो और शायद तो किसी का भी बढ़ा सकते हो। मतलब ओवरऑल विंडोज में जितने ऐप है सबको एक साथ एक ही प्लेस पे आप मैनेज कर सकते हो। ऑडियो मिक्सर एक कंप्लीटली एक बेहतरीन बना दिया गया, सही में काफी यूजफुल है यार, एज अ स्ट्रीमर हो गया या फिर आपको दूसरे पर्पस के लिए भी काफी इंपॉर्टेंट है। अच्छा एक और बड़ी चीज यहाँ पे ऐड कर दी गई है, अकाउंट सेक्शन में अगर आप जाओगे ना, यस अपने यार सेटिंग्स के अंदर, तो वहां पे अब आपको पास की का ऑप्शन दिख गया है। अब पास की यार काफी बड़ी चीज है, बड़ा टर्म है, इसको यहाँ पे एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं, बट एक चीज आप समझ सकते हो इनडायरेक्टली, ये एक पासवर्ड का एक नया अल्टरनेट है। इन नियर फ्यूचर शायद पासवर्ड की जगह पास की चलेगा। ये बायोमेट्रिक चीजों से वर्क करता है, लाइक फेशियल, फिंगरप्रिंट, इन सबसे। तो आपको यार क्या होगा फ्यूचर में, विंडोज से यार कोई भी ऐप या वेबसाइट पे आपको लॉग इन करना है तो अभी यार डायरेक्टली आईडी डालो, पासवर्ड, ये झंझट खत्म, सिर्फ आपके फेस स्कैन से ये ये हो जाएगा। तो ये माइक्रोसॉफ्ट ने तो ये चीज अनेबल कर दी है, गूगल ने भी कर दी है, और वेबसाइट्स का देखते हैं कब तक हो जाए। तो एक बार ये ओवरऑल हो गया ना तो ये गलती हो जाएगा, मस्त हो जाएगा एकदम सी। अब नेक्स्ट अपडेट भाई पेंट्स के अंदर दिखा। अब पेंट्स में यार मेरे पास ये अपडेट आया नहीं, मैंने बोला था ना कुछ अपडेट यार रोल नहीं हुए सब लोगों को, वो वाला सिस्टम है, एक हफ्ते में आ जाएगा। तो पेंट ऐप में सबसे पहले तो डार्क मोड आपको दिख जाएगा, पेंट एकदम नया इन्होंने कर दिया। साथ में लेयर्स का ऑप्शन, ये मेरे पास नहीं आया बट हाँ किसी किसी यूजर्स के पास आ भी चुका है, तो वहां लेयर्स में जाके आप नई नई लेयर्स बना सकते हो। साथ ही साथ बैकग्राउंड रिमूव का भी इन्होंने एक टूल दे दिया। हाँ ये ये आपको सब कुछ पेंट में मिल रहा है। अब काफी लोग इसको फोटोशॉप से कंपेयर भी कर रहे हैं, बट ये बहुत बड़ा जंग हो जाएगी भाई, फोटोशॉप अलग ही चीज हो जाती है मेरे हिसाब से। बाकी कुछ फीचर्स आपको दे दिए गए, इजी टू एक्सेस। एक और चीज है भाई, अगर आप डेवलपर में हो, ये डेवलपर्स को मिला ये चीज, एक को करंट नाम का इनका फीचर है ये पेंट के अंदर। ये क्या करेगा, एआई के थ्रू यार इमेज रीडिजाइन करेगा। ये देखते हैं ये कब नॉर्मल में आ जाएगा, पर ये काफी खतरनाक चीज है। आपने अलग अलग यार एआई सॉफ्टवेयर देखोगे जो इमेज जनरेट करते हैं, उस तरीके का कुछ काम होने वाला है, not now but in near future. आगे बढ़ते हैं यार को पायलट। अब ये इस पे मैं ज्यादा नहीं बातचीत करूंगा, बहुत बार बता दिया है भाई। को पायलट एक विंडोज का न्यू असिस्टेंट है, पूरा एआई बेस है, तो ये अब आपको मिल चुका है। अब काफी लोगों को ये दिख नहीं रहा है टास्क बार में, क्या कर सकते हो भाई, टास्क बार में राइट क्लिक करके टास्क बार सेटिंग में जाओगे ना, वहां पे आपको ऊपर में शायद वो ऑफ होगा को पायलट, तो उसको ऑन कर देना, वो दिखने लग जाएगा। बाकी देखो इसका एक अभी यार प्रीव्यू Version यहाँ पे लॉन्च किया गया, तो कुछ सेटिंग्स शायद ना वर्क करे या कुछ चीजों में आपको थोड़ा एरर दिखे तो वो सॉल्व हो जाएगा, टेंशन नॉट. बाकी हाँ फीचर दे दिया गया है। साथ ही साथ दोस्तों अब आपको यार विनरार की जरूरत नहीं है, क्योंकि विनरार का खेल खत्म कर दिया। यहाँ पे आपको जितने भी फॉर्मेट की रार फार होती है या जिप फॉर्मेट अगर आप बोलते हो, बहुत सारे ऐसे फॉर्मेट थे जो अभी तक विंडोज में नहीं होते थे एक्सट्रैक्ट, अब सारों का सपोर्ट यहाँ पे मिल गया।
डॉट आर आर वाली बेसिकली अगर बात करूं तो आपको सारे अब आपको जरूरत नहीं है विनरार की, डायरेक्टली अब यार विंडोज में कर सकते हो, अच्छी चीज है। चलो ये तो मस्त है, बट इसके बारे में क्या बोलोगे? अब भाई आप कोई भी ऐप को डायरेक्टली किल कर सकते हो फ्रॉम टास्क बार। ये एंड टास्क वाला चीज थी, पहले आपको टास्क मैनेजर में जाके करना पड़ता था, यहाँ पे डायरेक्टली आपको ऑप्शन मिल जाएगा टास्क बार में। कैसे? सिंपल सेटिंग में पहुंचोगे ना, वहीं पे आपको यार सिस्टम वाले ऑप्शन में जाना है, सिस्टम में आपको फोर डेवलपर्स मिलेगा, वहां जाके आप ये एंड टास्क वाली चीज है ना इसे एनेबल कर सकते हो। बस उसके बाद क्या है, एक राइट क्लिक करो किसी भी ऐप पे, वहां एंड टास्क का ऑप्शन आपको दिख जाएगा। ये अच्छी चीज है, यूज करने लायक है। अगर आपका पीसी बहुत स्लो रहता है तो वहां एकदम से जल्दी से ऐप बंद करने होते हैं ना, ये कर सकते हो। आगे बात करूं तो नाइन्थ और टेंथ पोजीशन के अपने यार दो नए ऐप्स आ रहे हैं। सबसे पहले तो यार विंडोज बैकअप का आपको एक नया ऐप मिल जाएगा, पूरी तरीके से विंडोज आप इस ऐप के थ्रू बैकअप कर सकते हो। ये बहुत क्रिटिकल चीज हुआ करती थी, बैकअप कहां से करें कैसे करें। सिंपल भाई अब इस ऐप का यूज करो, बहुत आराम से बैकअप कर सकते हो। सेकेंडरी ऐप डेवलपर होम भी एक नया दे दिया गया है विंडोज 11 में। ये क्या ये अगेन डेवलपर्स के लिए, अगर आपका गिटहब विटहब पे प्रोफाइल है या कोडिंग वोडिंग करना पसंद करते हो वीएस कोड, तो इन सब एक साथ इंटरलिंक कर सकते हो इस ऐप के थ्रू। अगेन भाई इसका यूज आप पे वही डिपेंड करता है, अगर डेवलपर हो तो काफी अच्छी चीज हो सकती है। नेक्स्ट इलेवंथ नंबर पे बात करें तो भाई टाइम एंड डेट को अब आप गायब कर सकते हो टास्क बार से, ये भी बहुत बढ़िया चीज है। राइट क्लिक करोगे ना टास्क बार पे तो वहां डेट एंड टाइम सेटिंग में जाना, वहां ऑप्शन मिल गया ऑफ करने का, और गजब ही कर दिया भाई, ये अच्छा लगता है लुक में, बट हाँ क्लॉक नहीं है घर में तो ये रख सकते हो, वरना हटा भी सकते हो। ट्वेल्थ नंबर पे भाई फोटोज में भी अब आपको बैकग्राउंड रिमूव का ऑप्शन दे दिया गया, ये मेरे पास नहीं आया था तो मैंने देखा ये चीजें हाँ अनेबल हो चुके हैं काफी लोगों के पास। तो फोटो ऐप में जब एडिट में आप जाओगे ना तो वहां पे नया बैकग्राउंड इरेज कर सकते हो, ये भी बढ़िया चीज करी है। इसके अलावा अगले की बात करें तो भाई आपको नया आउटलुक भी यहाँ पे देखने को दिख गया। आउटलुक यार बेसिकली अब इन्होंने रीडिजाइन कर दिया, सारे जितने भी ये जीमेल प्लेटफॉर्म है, गूगल का हो गया, आउटलुक हो गया, या सबको आप एक साथ मैनेज कर सकते हो, इन्होंने अपना कुछ नया ही कर दिया है, तो ये सिस्टम भी आप सेट कर सकते हो। नेक्स्ट बात करें तो यार प्रेजेंस सेंसिंग, ये कुछ बढ़िया चीज है, बट ये अगेन डेस्कटॉप यूजर्स के लिए तो नहीं होगा, लैपटॉप टैबलेट में चल जाएगा वर्क। इससे क्या होगा, आप नियर जाओगे अपने लैपटॉप वैपटॉप के तो ब्राइटनेस ब्राइटनेस नॉर्मल हो जाएगी, और दूर जाओगे तो प्रेजेंस सेंसर, अब इसके लिए सेंसर चाहिए, तो वो अगर होगा तो वो खुद ही डिटेक्ट कर लेगा कि आप नियर बाय में नहीं हो, वो एकदम लाइट वाइट बंद कर दिया लैपटॉप को, उस तरीके का कुछ। आगे बात करें तो भाई एक नया होम सेक्शन भी आपको सेटिंग में देखने को दिख जाएगा, शायद किसी किसी यूजर्स को मिल गया, मुझे नहीं मिला है। अगेन होम के अंदर भाई जितने भी रिसेंट आपने सेटिंग चेंज करी है या एक ओवरव्यू एक बेहतरीन सा मिलता है ना कस्टमाइज, वो आपको यहाँ पे देखने को दिख जाएगा। अगेन ये अभी सबको नहीं रोल आउट हुआ है, बट हाँ जिन यूजर्स को हुआ है एक्सपीरियंस काफी तगड़ा है, क्योंकि एक ही इंटरफेस में सब कुछ मिल जाता है। इसके अलावा भाई अगला फीचर अगेन मुझे नहीं मिला, ये स्निपिंग टूल के अंदर है। स्निपिंग टूल में आप कोई भी आप टेक्स्ट फाइल को ऐसे करोगे ना स्क्रीनशॉट वाला, तो आप वहां पे भाई आप चाहो तो उसमें टेक्स्ट एक्शन एक नया बटन दे दिया गया, उससे आप यार वो कॉपी कर सकते हो टेक्स्ट को, या उस पर जो भी एक्शन परफॉर्म करना चाहते हो कर सकते हो, डायरेक्टली कॉपी पेस्ट वाला काम हो जाएगा। तो ये कुछ यार सोलह सत्रह मैंने आपको फीचर बता दिए, ये नए आए हैं एकदम लेटेस्ट अभी के तौर पे। साथ ही साथ कुछ और चीजें एक्स्ट्रा इंप्रूव जरूर हुई है, तो मैंने बताया आपको वेबसाइट पे चेक कर सकते हो। ये मेजर थे, इसके अलावा और भी कुछ मेजर्स होंगे यार, बात बात करते हैं, बाकी ये सारे कंप्लीटली फीचर्स थे विंडोज 11। कैसा लगा यार? मुझे तो ठीक ठाक लग रहा है, अपडेट सॉलिड है, अपडेट कर सकते हो, टेन पे हो तो इलेवन पे भी आ सकते हो। ये अपडेट की एक वीडियो होनी चाहिए, करेंगे जल्दी। बाकी चलो अगर वीडियो पसंद आई हो तो बिल्कुल भाई लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब बनता है ऐसे यार टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए, शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय यार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।